नमस्कार दोस्तों, तो चलिए आज की इस क्लास में बात करते हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण आर्टिकल के बारे में। इसके बारे में आप लोगों ने अभी न्यूज़पेपरों में देखा होगा, अगर सोशल मीडिया से आप लोग जुड़े हुए हैं तो आपने वहाँ भी देखा होगा कि जी सेवन जो समूह है इसमें भारत को भी शामिल करने की बात की जा रही है। इससे पहले जो आपकी बैठक हुई थी इसमें आपके प्रधानमंत्री, भारतीय प्रधानमंत्री मोदी साहब ने भाग भी लिया था, आपने सुना होगा। तो इसकी अगर जी सेवन की बात करें हम लोग तो इस मंच की स्थापना आपकी फ्रांस द्वारा उन्नीस सौ पचहत्तर में की गई थी। कब? उन्नीस सौ पचहत्तर में। उस समय इसमें छह देश शामिल थे और जी सिक्स कहा जाता था इसे। कौन कौन से देश शामिल थे? France, Germany, Italy, Japan, Britain और संयुक्त राज्य अमेरिका। उसके बाद इसमें उन्नीस सौ छिहत्तर में इसमें कनाडा शामिल किया गया और ये जी सेवन बन गया। उन्नीस सौ संतानवे में इसमें रूस भी शामिल किया गया, मंच का नाम जी एट हो गया। लेकिन उसके बाद आपके रूस को हटा दिया गया है। अब रूस को फिर से शामिल करने की भी बात की जा रही है। तो देखते हैं उसी से संबंधित आपका आर्टिकल लिखा गया। इसके जो लेखक हैं Arvind Gupta, director Vivekananda International Foundation के हैं अरविंद गुप्ता डायरेक्टर। ठीक, दुनिया की सात विकसित अर्थव्यवस्थाओं के समूह जी सेवन के विस्तार की अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की पहल अप्रत्याशित नहीं है। कोविड नाइन्टीन के कारण इस वक्त विश्व व्यवस्था में उथल पुथल जारी है और आपने देखा होगा अमेरिका भी किस तरह से हल चुका है कोविड नाइन्टीन यानी कि कोरोना वायरस से। सबसे ज्यादा मौत भी वहीं हुई है और सबसे ज्यादा केस भी वहीं आए हैं। ठीक, कोरोना से जंग जीतकर चीन दुनिया भर में अपनी हैसियत बढ़ाने में जुटा हुआ है। इसलिए कह सकते हैं जीतने की जंग, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि वहीं से चालू हुआ था, चीन से ही आपका कोरोना वायरस फैला अन्य देशों में। सबसे पहले चीन ने ही उस पर कब्जा किया, मतलब उसे हरा दिया और अपनी अर्थव्यवस्था की सुधार करने में लग गया। कोरोना वायरस को परास्त करके अपनी अर्थव्यवस्था को मजबूत करने में चीन जुटा हुआ है। तो विश्व का सबसे ताकतवर देश अमेरिका अभी इस वायरस से पार नहीं पा रहा है सका। इसके साथ ही कई अन्य घरेलू चुनौतियों से भी वॉशिंगटन इस समूह समय जूझ रहा है। उसकी अर्थव्यवस्था भी ढलान पर है। ऐसे में उसे राष्ट्र उन राष्ट्रों की जरूरत आन पड़ी जिनके साथ उसके अच्छे संबंध रहे हैं। यही वजह है कि सितंबर में होने वाली जी सेवन की बैठक में शामिल होने के लिए उसने भारत, रूस, ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण कोरिया को आमंत्रित किया। रूस पहले भी इस समूह का सदस्य रह चुका है, लेकिन यूक्रेन क्रीमिया विवाद के बाद साल दो हज़ार छह साल दो हज़ार चौदह में उसे इस समूह से बाहर कर दिया गया था। जी एट से उसके बाद आपका जी सेवन बचा था। पहले रूस जब तक शामिल था इसे जी एट बोलते थे, जैसे ही इससे रूस अलग हुआ, निकाल दिया, उसके बाद ही जिस जी सेवन रह गए। और एक बात आप समझ रहे होंगे, जहां जहां अमेरिका निकल रहा है वहां चीन प्रवेश करता जा रहा है। अफगानिस्तान ले लीजिए, ईरान ले लीजिए, फिर आप डब्ल्यू एच ओ को ले लीजिए, और ईरान यानी कि आपका जो चीन है ये मजबूत स्थिति में यानी कि महाशक्ति बनने की कगार में खड़ा हुआ है। बहरहाल अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने अपने इस प्रयास में चीन से दूरी बरती है। इसका सीधा सा मतलब है कि वॉशिंगटन और बीजिंग की तनातनी अभी खत्म नहीं होने वाली है। अमेरिका कोरोना वायरस बनाने का आरोप चीन पर मढ़ता रहा है। आपने देखा होगा कि अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप इसे कोरोना वायरस को चीन का वायरस कहते हैं, चीनी वायरस, ठीक है, वायरस। व्हाइट हाउस का मानना है कि अगर चीन ने समय पर इस वायरस की सूचना दुनिया को दे दी होती तो स्थिति आज इतनी भयानक नहीं होती। इसके अलावा दोनों देश पहले से ही व्यापारिक युद्ध में उलझे हुए हैं। चीन तेजी से दुनिया में अपनी गतिविधियां बढ़ा रहा है, उनसे भी अमेरिकी राष्ट्रपति नाराज हैं। अमेरिका और चीन में कायम इसी दरार के कारण ट्रंप ने रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को न्योता भेजा है। वहीं रूस और चीन की बढ़ती नजदीकी से चिंतित है। उन्हें लगता है कि दोनों देशों की बढ़ती दोस्ती से विश्व व्यवस्था में अमेरिका का कद प्रभावित हो सकता है। ऑस्ट्रेलिया को आगे बढ़ाने के पीछे यही वजह है कि ऑस्ट्रेलिया चीन के खिलाफ काफी मुखर भी है। हाल ही में संपन्न विश्व स्वास्थ्य महासभा में भी उसने उस प्रस्ताव के पक्ष में अपना मत दिया ऑस्ट्रेलिया ने, जिसने कोरोना वायरस की उत्पत्ति का पता लगाने के लिए एक स्वतंत्र जांच कमेटी बनाने पर सहमति बनी हुई है। तो एक बार आप लोग मैप्स में देख लीजिए इसे, बेहतर आपको समझ में आएगा। देखिए ये आपका भारत हो जाता है, नीचे आपका ऑस्ट्रेलिया हो जाता है, ठीक है, यहाँ आपका ये दक्षिण कोरिया है, देखिए ये आपका दक्षिण कोरिया, ऊपर उत्तर कोरिया। अभी जिसे जी सेवन में शामिल करने की बात की जाए, जिसके बाद आपका जी इलेवन हो जाएगा। तो ये दक्षिण कोरिया को, भारत को, ऑस्ट्रेलिया को, उसके बाद ये आपका रूस है ऊपर, ये आपका चीन हो गया यहाँ एशिया में, ठीक है। इसके बाद हम लोग अमेरिका की बात करते हैं। तो देखिए ये है आपका, हम पहुंचते हैं उत्तरी अमेरिका, ये नीचे आपका दक्षिणी अमेरिका, ऊपर एक कनाडा है इसी में, ठीक है।
मॉन्ट्रियल, ओटावा, न्यूयॉर्क, आप लोग ये सुनते रहते हैं, वैसे भी शिकागो सुनते रहते हैं। ठीक है, आगे हम अपने आर्टिकल पर आते हैं। भारत को इसलिए समूह में शामिल होने के लिए बुलाया गया क्योंकि अमेरिका के साथ हमारी अच्छी सामरिक साझेदारी बनी हुई है। दोनों देश हाल के वर्षों में एक दूसरे के करीब भी आए हैं। कोरोना संक्रमण के बावजूद भारत ने अमेरिका को पर्याप्त मात्रा में हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन जैसी जरूरी दवाएं भी भेजी हैं। क्वाड, इसमें आपका भारत, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका व जापान समूह को और इंडो पैसिफिक भी भारत एक प्रभावशाली राष्ट्र बनकर उभरा है। लिहाजा अमेरिका चाहता है कि विश्व मंच पर नई दिल्ली के बढ़ते रुतबे का उसे फायदा मिले। दक्षिण कोरिया भी चूंकि अमेरिका का अच्छा दोस्त है, इसलिए उसने भी जी सेवन में शामिल होने का अनुरोध किया है दक्षिण कोरिया से। आप भी देखते हैं कि जब भी कुछ जरूरत पड़ता है तो दक्षिण कोरिया की मदद अमेरिका करता है और उत्तर कोरिया आपका जो है ये चीन की तरफ रहता है, इसका झुकाव चीन उसकी मदद करता है। सवाल अब यह है, क्या ये चारों देश राष्ट्रपति ट्रंप का प्रस्ताव स्वीकार करेंगे? और यदि जी सेवन का विस्तार होता है तो विश्व व्यवस्था किस कदर प्रभावित होगी? भारत ने जरूर इस गुट में शामिल होने पर सहमति दे दी है और ऑस्ट्रेलिया व दक्षिण कोरिया से भी शायद ही इनकार हो, लेकिन रूस को लेकर स्थिति स्पष्ट नहीं है। रूस कई वजहों से उलझन में है। हाल के वर्षों में चीन के साथ यानी कि रूस की निकटता काफी ज्यादा बढ़ी है। यूक्रेन क्रीमिया विवाद के बाद दोनों देशों में ने करीब चार सौ अरब डॉलर का गैस समझौता किया है, जबकि गैस की कीमत को लेकर दशकों से दोनों में आम राय बन, नहीं बन सकी थी। चीन की महत्वाकांक्षी परियोजना बेल्ट रोड इनिशिएटिव में भी रूस पर खासा भरोसा किया गया। इसके अलावा पिछले साल दोनों देशों के बीच एक सौ दस अरब डॉलर का आपसी कारोबार भी हुआ है, जबकि उन्नीस सौ अंठानवे के बाद से पश्चिमी देशों के साथ मास्को की दूरी बढ़ती गई है। साल दो हज़ार चौदह में के बाद से तो और भी ज्यादा। हालांकि रूस की मुखालफत जी सेवन के यूरोपीय देश भी कर रहे हैं। कनाडा ने तो खुलकर अपना विरोध भी जताया है, यानी कि रूस को शामिल न करने की सलाह दी है। कनाडा नहीं चाहता है कि रूस को जी सेवन में शामिल किया जाए। रही बात विश्व व्यवस्था की प्रभावित होने की, तो इस पर तभी असर पड़ेगा जब जी सेवन सम, अब संभवतः जी टेन या फिर जी इलेवन, अगर रूस शामिल हो जाता है इसमें तो ये जी इलेवन बन जाएगा, अगर रूस शामिल नहीं होता है तो जी टेन कहलाएगा।
कि सभी सदस्य देशों में आपसी तालमेल बने। यह सही है कि अभी विश्व की कुल पूंजी का आधा से ज़्यादा हिस्सा इन्हीं देशों के पास है, लेकिन उनमें आपसी टकराव इस कदर है कि साल दो हज़ार अठारह की बैठक में तो संयुक्त घोषणा जारी किया गया, संयुक्त घोषणा पत्र जारी किया गया, उसे चंद घंटों में ही अमेरिका ने खारिज कर दिया था। पिछले साल तो ऐसा कोई घोषणा पत्र जारी ना हो सका। इतना ही नहीं, यह एक ऐसा वैश्विक संगठन है जिसका कोई वैधानिक हैसियत नहीं है, इसका अपना सचिवालय तक नहीं है। समझ सकते हैं, सचिवालय भी नहीं है। सभी सदस्य स्वेच्छा से एक दूसरे की मदद करते हैं। ऐसे में यदि इसका विस्तार होता है और इस इन देशों में आम राय बन जा पाती है तो यह गुट विश्व व्यवस्था पर बहुत ज़्यादा असर शायद ही डाल पाए। आज विभिन्न राष्ट्रों के बीच एक सोच बनाना काफ़ी मुश्किल काम है। जी ट्वेंटी और संयुक्त राष्ट्र जैसे संगठनों को इसका खूब एहसास है, इसलिए अभी बहुत ज़्यादा उम्मीद इससे नहीं पाली जा सकती है। फिर भी यदि सभी सदस्य देश एक दूसरे के हितों को महत्व देंगे, जैसा कि इसके संगठन के समय वादा भी किया गया था, तो सितंबर की बैठक के बाद हम एक नई व्यवस्था को साकार होते देखेंगे। फिलहाल हमारे लिए तो सुखद स्थिति है। चीन बेशक अमेरिका के इस कदम से नाराज है, लेकिन हमें अपने हितों को प्राथमिकता देनी होगी। अगर जी टेन या फिर जी इलेवन अस्तित्व में आता है तो चीन पर इसका दबाव अवश्य बनेगा। हो सकता है कि उसकी मौजूदा आक्रामक रणनीति में भी हमें बदलाव देखने को मिल सके। जी सेवन एक महत्वपूर्ण वैश्विक मंच है। पिछले साल इसकी बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शामिल हुए थे हमारे। लिहाजा इसकी सदस्यता का यह प्रस्ताव विश्व व्यवस्था में भारत की बढ़ती भूमिका का भी संकेत है। अब भारत को भी अपना नजरिया यानी कि रणनीति बनानी चाहिए। शामिल होने से कुछ नहीं होता है। अब आप ही सोचिए कि किसी आप पार्टी में शामिल हो गए और आपके पास कोई रणनीति ना हुआ अपने आप के लिए कुछ आगे बढ़ाने के लिए, तो आपका बेफालतू में उस समय कोई मत, मतलब ही नहीं रह जाता है शामिल होने का। क्योंकि दूसरे के साथ चलते रहना चलते रहना ये कोई चलना थोड़ी होता है। अपना कुछ नजरिया हो, अपने रास्ते हो, अपनी रणनीति हो। तो देखते हैं आगे किस तरह से ये बदलता है। आगे हम लोग बने रहेंगे चर्चा में, ठीक है।